प्राकृत संख्याएं, नेचुरल नंबर्स, गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं, या आप इसे इस तरह कह सकते हैं, गिनने वाली संख्याओं को प्राकृत संख्या कहते हैं। जैसे मैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, जाते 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 अनंत तक, ठीक है। पूर्ण संख्याएं, होल नंबर्स, प्राकृत संख्या में शून्य लग जाता है तो पूर्ण संख्याएं कहलाती है। जैसे मैं प्राकृत संख्या में ये था one two three four five six seven eight nine, ये था। और यहाँ जैसे ही आगे जीरो लग जाता है, आगे जैसे ही शून्य लग जाता है, तो ये हो गया पूर्ण संख्या है, ठीक है। जीरो से शुरू होने वाली संख्या को हम क्या बोलेंगे? पूर्ण संख्या, ठीक है। क्रमिक, क्रमिक को आप क्रमागत भी कह सकते हैं। क्रमिक संख्याएं, कंसेक्यूटिव नंबर्स, क्रम से या लगातार आने वाली संख्याएं जिनके बीच कोई प्राकृत संख्या न हो तो क्रमिक संख्याएं कहलाती है। जैसे में पाँच छः सात आठ क्रम से आ रहा है, यानी लगातार आ रहा है, पाँच के बाद छः, छः के बाद सात, सात के बाद आठ आ रहा है। और दूसरा है सत्रह अठारह उन्नीस बीस, लगातार आ रहा है, तो ये क्या है? क्रमिक संख्याएं, ठीक है। क्रमिक संख्याएं को आप क्रमागत संख्याएं भी बोल सकते हैं, ठीक है। एक और टॉपिक है परवर्ती एवं पूर्ववर्ती, सक्सेसर एंड प्रेडिसेसर। तो परवर्ती में क्या होता है, जैसे एक का परवर्ती लिखना है तो आपको क्या कर देना है, एक में एक जोड़ देना है, कितना हो जाएगा दो। अगर पचास का परवर्ती लिखना है तो यहाँ हो जाएगा इक्यावन, ठीक है। अगर इकसठ का लिखना होगा परवर्ती तो यहाँ हो जाएगा बासठ, यानी एक हमेशा जोड़ देना है। और पूर्ववर्ती में क्या होता है, घटा देना है। जैसे हंड्रेड का अगर पूर्ववर्ती निकालना है तो हम यहाँ लिख देंगे निन्यानवे। अब यहाँ देखिए, अब निकालिए पाँच सौ का, पाँच सौ का निकालिएगा तो यहाँ हो जाएगा चार सौ निन्यानवे। यह है पूर्ववर्ती और यह है परवर्ती। I hope आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।